Hello, Vande Mataram to all of my 10th standard dear students. So friends, आज हम स्टार्ट करने वाले हैं इंग्लिश के ही किताब का poem session, right? Total 4 poem है। So today we are going to learn first poem, my song, written by Rabindranath Tagore. लिखी गई है रविंद्रनाथ टैगोर के द्वारा। सो फ्रेंड्स स्टार्ट करते हैं, राइट? स्टार्ट करते तो हम थोड़ा झूम करके देखते हैं। The song of mine will wind its music around you, my child, like the fond arms of love. कि ये मेरे जो गीत है, ये मेरे जो गीत है, विल विंड, ये घूमते रहेगा, राइट, घिरे रहेगा, इट्स म्यूजिक, उसके संगीत से घिरे रहेगा, अराउंड यू, तुम्हारे आसपास, माय चाइल्ड, मेरे बच्चे, मेरे ये जो गीत है तुम्हें इस गीत के संगीत जो है तुम्हारे आसपास घिरे रहेगा। किसकी तरह? Like the fond of arms of love, जैसे प्रेम रूपी हाथ आपको गले लगाते हैं उस प्रकार मेरे ये जो गीत है मेरे बच्चे, तुम्हारे मेरे जो ये गीत है ये तुम्हें इसके संगीत, इसका जो संगीत होगा, एक संगीत, गीत के जो संगीत है तुम्हारे आसपास घिरे रहेगा, राइट। माँ अपने बच्चे को बोल रही है, जो उसने गाने गाए, जो उसने लोरी सुनाए, वो जो उसने एडवाइस दी है बच्चों को, वो उसने गीत के रूप में प्रस्तुत किया है, राइट। फर्स्ट लाइन फिर से याद रखना फ्रेंड्स, आपको पोएम का ट्रांसलेशन करना है। आज का हमारे पोएम एक्सप्लेन करने का उद्देश्य यही है कि आपको इस पोएम का हिंदी अर्थ समझ में आए और आप इसका ट्रांसलेशन आप कॉपी में लिखो, राइट। सो फर्स्ट लाइन फिर से, the song of mine will wind its music around you my child like the fond of love. मेरे ये जो गीत है, मेरे ये जो गीत है, तुम्हारे, मेरे ये गीत के जो संगीत हैं, मेरे ये गीत के जो संगीत है ये तुम्हारे आसपास हवा की तरह, पवन की तरह, विंड हवा की तरह घूमे घिरे रहेगा, तुम्हें घूमते रहेगा तुम्हारे आसपास मेरे बच्चे। किसकी तरह? Like a fond of love, प्रेम रूपी हाथ जो आपको गले लगाते उस हाथों की तरह ये जो गीत के जो संगीत है वो तुम्हारे आसपास घूमे रहेगा, घिरे रहेगा। Next line, this song of mine will touch your forehead, right. यहाँ पे फोरहेड का मतलब होता है कि, आ, माथा, राइट, आ, जो नाक के ऊपर का जो भाग होता है सिर का, वो। This song of mine will touch your forehead like a kiss of blessing. मेरे ये जो गीत है ये तुम्हारे माथे को स्पर्श करेगा, मेरे ये जो गीत है ये तुम्हारे माथे को स्पर्श करेगा, किसके तरह? Like a kiss of, kiss of blessing, आशीर्वाद के चुंबन के तौर पर की तरह ही मेरे ये जो गीत है ये तुम्हारे माथे को स्पर्श करेगा, राइट। आगे देखो, when you are alone, when you are alone it will sit, it will sit by your side and whisper in your ear, right. यहाँ पर, अ, विस्पर का मतलब होता है गुनगुनाना right when you are alone it जब भी तुम कभी भी लाइफ में कभी भी अकेले रहोगे तो याद रखना when you are alone जब भी तुम अकेले होते हो या होंगे it will sit by your side by मतलब बाजू में, कि ये तुम्हारे बाजू में, ये जो मेरे गीत है तुम्हारे बाजू में आकर बैठेंगे। And and whisper in your ear और तुम्हारे कानों में ये गुनगुनाएगा। राइट my dear friends line का ट्रांसलेशन फिर से सुनना। When you are alone it will sit by your side and whisper in your ear जब भी तुम अकेले बैठोगे तो ये जो मेरे गीत है तुम्हारे बाजू में आके बैठ जाएँगे और तुम्हारे कानों में गुनगुनाएँगे, तुम्हें मोटिवेट करेंगे, तुम्हें इंस्पायर करेंगे मेरे ये गीत। Right when you are in crowd जब आप अकेले बैठे होंगे तब भी, और when you are in crowd जब तुम भीड़ भाड़ एरिया में होगे, भीड़ में होंगे it will fence you fence fence मतलब होता है प्रोटेक्ट रक्षा करना राइट प्रोटेक्ट करना, रक्षा करना you about with aloofness right aloofness मतलब होता है ग्लोजरी में लिखा है कि लोनलीनेस डिटैचमेंट लोनलीनेस मतलब अकेलेपन से। कि जब कभी तुम भीड़ में भी रहोगे ना तो ये उस भीड़ से तुम्हें अलग करेगी और तुम्हारी रक्षा करेगी राइट विथ अलूफनेस इन सब भीड़ से तुम्हें दूर रखेगी, तुम्हारी रक्षा करेगी मतलब तुम्हें कोई भी प्रकार का नुकसान नहीं होने देगी, कोई प्रकार का ठेस तुम्हें पहुँचने नहीं देगी, मेरी ये जो गीत है। When you are in the crowd it will fence you about with aloofness कि जब भी तुम भीड़ में रहोगे, ये जो मेरे गीत है तुम्हारी रक्षा करेंगे, तुम्हारे ध्यान रखेंगे, प्रोटेक्ट करेंगे तुम्हें, राइट तुम्हारे अकेलेपन से तुम्हें प्रोटेक्ट करेंगे। नेक्स्ट पैराग्राफ देखो। My song will be like a pair of wings, right मेरे जो गीत है pair of wings, right my song will be like a pair of wings to your dream. मेरे ये जो गीत है ये तुम्हारे सपनों के लिए पंखों की जोड़ी की तरह काम करेंगे, होंगे, पेयर ऑफ विंग्स होंगे, मतलब पंखों की जोड़ी होगी, पेयर मतलब कपल, जोड़ी, right my song will be like a pair of wings to your dream. मेरे जो गीत होंगे ये तुम्हारे सपनों को, ये तुम्हारे सपनों को पंख की तरह काम करेंगे, राइट कहने का मतलब कि तुम आगे बढ़ोगे, तुम्हारे सपना साकार करोगे, तो तुम्हारे सपने को साकार करने के लिए मेरे जो गीत है ये तुम्हें उड़ने के लिए प्रोत्साहन देंगे। ये मेरे जो गीत है तुम्हारे पंख बनेंगे तुम्हारे सपने को साकार करने के लिए, राइट it will transport, देखो क्या लिखा है, it will transport your heart to the verge of the unknown, right कि ये जो मेरे जो गीत है ये तुम्हें ट्रांसपोर्ट करेंगे। ट्रांसपोर्ट मतलब होता है अपलिफ्ट, ले जाना, बदल देना, राइट, ले जाना। It will transport your heart, ये तुम्हारे दिल को ले जाएगा, बदल देगा। कहाँ पर? मतलब अब to the verge of the unknown. Verge मतलब क्या होता है? वेरी क्लोज टू एक्सपीरियंस, मतलब अज्ञानता के, अज्ञानता के अनुभव तक, अज्ञानता तक, कि आपको अज्ञान ना रहा, अज्ञान क्या था, अज्ञानता क्या थी, वहाँ तक आपको ये जो मेरे गीत है ये आपके दिल को वहाँ तक पहुँचा जाएगी, राइट। ये ट्रांसपोर्ट कर देगी, राइट। मेरे ये जो गीत है, ये मेरे जो गीत है ट्रांसपोर्ट मतलब ले जाएगी your heart, तुम्हारे हृदय को to the verge of unknown, अज्ञानता की सीमा तक। वर्ज को आ, सीमा भी बोला जाता है। मेरे जो गीत है ये तुम्हारे दिल को अज्ञानता के सीमा तक ले जाएगी, राइट। सो फ्रेंड्स एक बार फिर से ऊपर से रिपीट स्टार्ट करते हैं हम, तो देखना जरा। The song of mine will wind its music around you my child like the fond of arms of like fond arms of love. मेरे ये जो गीत है, ये मेरे जो ये गीत के संगीत ये तुम्हारे आसपास घिरे रहेंगे मेरे बच्चे, प्रेम रूपी हाथों की तरह, राइट। जिस प्रकार आप गले लगाते हो उस प्रकार प्रेम रूपी हाथों की तरह मेरे ये गीत तुम्हें घिरे रहेंगे, गीत के संगीत तुम्हें घिरे रहेंगे। This song of mine will touch your forehead like a kiss of blessing. मेरे ये जो गीत है ये तुम्हारे सिर को, तुम्हारे सिर को स्पर्श करेंगे प्रेम रूपी आशीर्वाद के चुंबन के तौर पे। When you are alone it will sit by your side and whisper in your ear. जब भी तुम अकेले रहोगे ये मेरे जो गीत है ठीक तुम्हारे बाजू में बैठेंगे और तुम्हारे कानों में गुनगुनाएँगे। When you are in crowd, जब भी तुम कभी भीड़ में भी होंगे, it will fence you about with aloofness. ये तुम्हें अकेलेपन से, उस भीड़ भाड़ से आप तुम्हें ठेस ना पहुंचे, उस भीड़ भाड़ से तुम्हारी रक्षा करेंगे। My song, my song will be like a pair of wings to your dream. मेरे ये जो गीत है ये तुम्हारे सपनों को पंख देने का काम करेंगे, पंख की तरह होंगे, पंखों की जोड़ी की तरह होंगे, right. It will transport your heart to the verge of the unknown. ये जो है मेरे जो गीत है ये तुम्हारे हृदय को अज्ञानता की सीमा तक ले जाएगा, राइट। ज्ञान से अज्ञानता, अज्ञानता से ज्ञान तक की सीमा तक आपको पहुंचा जाएगा, राइट। लास्ट थ्री लाइन में से देखो friends, it will be like a faithful, right. Faithful मतलब आपको पता ही है, वफादार। It will be like the faithful star overhead, overhead मतलब ठीक तुम्हारे सिर के ऊपर।
Right when dark night is over your road क्या कहा है? देखो पोएट ने क्या कहना चाहते हैं? कवि भी कहना चाहते हैं और uh, इस माँ के माध्यम माँ माँ के माध्यम से अपने बच्चे को कुछ कहना चाहते हैं कि it will be like a faithful star मेरे ये जो गीत है ये वफादार तारों की तरह रहेंगे जो तुम्हारे सिर पर होते ओवरहेड जो तारे आसमान में होते ना उसी प्रकार मेरे ये जो गीत है ये गीत तुम्हारे आस आ, आ, तुम्हारे सिर के ऊपर एक वफादार तारों की तरह रहेंगे। When dark night is over your road जब तुम मार्ग में कहीं अंधेरी रात में रोड पे कहीं जा रहे होंगे ना तो इसे अंधेरी रात में राइट एक फेथफुल वफादार स्टार्स एक वफादार तारों का काम करेंगे मेरे ये जो गीत है। It will be like the faithful star overhead when dark night is over your road right मेरे ये जो गीत है वफादार तारों का काम करेंगे जब तुम अंधेरी रात में रोड पे चलते होंगे ना तब मेरे ये जो गीत है वफादार तारों के जैसे काम करेंगे राइट आगे देखो। My song will sit in the pupil of your eyes pupils pupil मतलब फ्रेंड प्यूपिल मतलब होता है आँखों की पुतली राइट याद रखना। मेरे जो ये गीत है my song will sit in the pupil of your eyes मेरे ये जो गीत है ये तुम्हारे आँखों की आँखों की पुतलियों में बैठेंगे right and will carry your sight into the heart of the things और and will carry your sight और तुम्हारे हृदय दृश्य को साइट को into the heart of thing उन वस्तुओं के हृदय तक, उन वस्तुओं के हृदय तक तुम्हारी आँखों को, तुम्हारे दृश्य को ले जाएँगे। मतलब तुम देख पाओगे कि हर वस्तु में जान है राइट हर तुम महसूस कर पाओगे उनके हृदय को, उनके दर्द को, उनके पेन को राइट क्या कहा है? देखो सेकंड लास्ट लाइन में my song will sit in the pupil of your eyes मेरे ये जो गीत है ये तुम्हारी आँखों में, तुम्हारी आँखों की पुतलियों में बैठेंगे। आँखों की जो पुतली होती है वहाँ बैठेंगे and will carry your sight into the heart of the things और तुम्हारे इस दृश्य को उन वस्तुओं के हृदय तक ले जाएगा, उन वस्तुओं के दिल तक ले जाएगा। Right so my dear friends last line है अभी हमारी। And my voice and when my voice is silent in death और जब मेरी आवाज़ मृत्यु के समय शांत हो जाएगी मतलब जब मैं मर जाऊँगा राइट जब मेरी आवाज़ नहीं आप तक पहुँच पाएगी right and when my voice is silent in death जब मृत्यु में मेरी आवाज़ शांत हो जाएगी my song will speak in your living heart कि ये जो मेरे गीत है, ये तुम्हारे जीते जागते दिल में बोलते रहेंगे, धड़कते रहेंगे, गाते रहेंगे, बोलते रहेंगे मेरे ये जो गीत है right and my voice is silent and when my voice is silent in death जब मृत्यु में मेरी आवाज़ शांत होगी my song will speak in your living heart मेरे ये जो गीत है, ये तुम्हारे जीते जाते हृदय में, दिल में बोलते रहेंगे कुछ ना कुछ, तुम्हें मोटिवेट करते रहेंगे, तुम्हें इंस्पायर करते रहेंगे। Okay so my dear friends यहाँ पे हमारी फ़र्स्ट पोएम ओवर होती है राइट इस पोएम का आपको क्वेश्चन शॉर्ट ट्रांसलेशन लिखना ही है। जो भी हमने समझाया, भले इंग्लिश में मत लिखो, पूरा हिंदी में इसका ट्रांसलेशन आपको आपकी फेयर कॉपी में जैसे अभी तुमने क्वेश्चन आंसर लिखे होंगे ना राइट उसी के आगे poem number first my song title दे के आपको इसका ट्रांसलेशन लिखना है, आपको इसका अनुवाद लिखना है। अनुवाद लिखने होने के बाद आप नीचे देख सकते हो कि ग्लोजरी है, राइट किताब में आप देख सकते हो नीचे की ग्लोजरी है। ग्लोजरी में इंग्लिश टू इंग्लिश मीनिंग होता है, जो भी हमें हेल्पफुल रहेगा, राइट तो आप उसे लिखना, ओके ग्लोजरी भी उसमें नीचे लिखा। तो आज का होमवर्क यही रहेगा कि इस पोएम को ट्रांसलेट करो, हिंदी में लिखो पूरा और ग्लोजरी को लिखो, राइट सो फ्रेंड्स फिर अगले वीडियो में हम इस पोएम के ट्रांसलेशन और क्वेश्चन आंसर की चर्चा करेंगे, ओके टिल then जय हिंद, वंदे मातरम।